नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है इस चैनल पर और अभी पिसले वीडियो में बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछ रहते कि कितने लोगों ने किन सब्जेक्ट में अपलाई किया हुआ है तो इसके एक छोटी से लिस्ट कुस टाइम पहले एक तरह से वाइरल हुई थी औ इसके बाद भी बहुत सारे अभी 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 आपको दिखाऊंगा तो आप वीडियो में बने रहें आप मैं सब्जेट के डिटेल एक बर आपको बता देता हूं इंग्लिश में आप देख सकते हैं जनरल ब्रांच में 8,95 लोगों ने अपलाई किया हुआ है हिस्ट्री ज जनरल ब्रांच में 7,351 एकोनोमिक्स जनरल ब्रांच में 4,419 बाइलोजी जनरल ब्रांच में 4,418 मैथमेटिक्स जनरल ब्रांच में 4,731 जोगरफी जनरल ब्रांच में 1,970 हिंदी जनरल ब्रांच में 6,978 आर्ट जनरल ब्रांच में 4,89 सोसियोलोजी जनरल ब्रांच में 2 217, psychology, general branch , एक दो एकरीकर्चर , जननल ब्रांच में 40, physics जनरल ब्रांच में 2390, chemistry जनरल ब्रांच में 290 थो 7, sanskrit जनरल ब्रांच में 3690 , chemistryワमन justice में आप benefits women branch में 31957 , English women branch में 2258 , physics women branch में 111, Biology वोमन ब्रांच में 313, Economics वोमन ब्रांच में 2960, Hindi वोमन ब्रांच में 4199 और Maths वोमन ब्रांच में 2391 और Geography वोमन ब्रांच में 431 यहां पे स्टूटन्ट रहे है कूलमिला के संक्या यहां पे होती है सत्य अजा में 73 है इतने अब ब्यरतियों ने आविदन किया, zawyden करने के बा। पे किया था, अपने application for payment किया था और कॉम्चैन कांँ था, मतलब किया अभी आपको आपको बताना чाहूंगा दो पढ़रा है जनर्रल जनरल ब्रांच मतलब से जो जनरल केटेगरी से का मतलब नहीं है जनरल इन जनरल ब्रांच मतलब जो ओपन जिसमें हरनों सब्गों कर सकता है अब को बताता हूँ कि इन से बहुत सारे सब्जेक्ट चैन्स मैं बहुत सारे फॉर्म कराण है कि बहुत सारे लूगों ने फॉर्म को अच्छे तरीके से फिल यह किया तो कई लोगोंगों की कॉजल क्वाडलिफीकेशन से कundra नहीं रही थी बहुत सारे सब्जेक्ट इनमें ऐसे हैं जिनमें अलग अलग सब्जेक्ट और भी होते हैं इंटर डिसिप्लेनरी जिनको हम कहते हैं उसी सब्जेक्ट के अंतर कर जो आते हैं तो एलाइट सब्जेक्ट से फॉर्म बराता लेकिन जो एलाइट सब्जेक्ट से उनके और पुंड जो होते हैं यहां पर यूप सब्सक्राइब उन्हें वी रिजक्ट किया गया तो यह कुछ कारण थे जिस जिस कारण बहुत सारे इन 70 जार मैं से काप भी सारे लोगों के फॉर्म रिजक्ट हुए हैं अब वो कितने हुए हैं यह मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसमें आप समझ सकते हैं, 70,000 में वो लोग भी है जिन्होंने दो दो बार फर्म बरा है, कई बार एक फर्म गरत भरने के बाद दुबारा दूसरा फर्म बरा और पहले फर्म को रिजेक्ट किया है, तो वो भी कही न कई पेड स्विकार किये हूए, तो आप यहां पर देख सकते हैं कि अउत्राखंड विदेश अधिनस्त सिक्षा प्रवक्ता समवर्ग सेवा सामान या एवं महिला शाका परिक्षा 2020 है, प्रकाशित विग्यापन संक्या इसमें नौदस 2020 के क्रम में प्राप्त ऑनलाइन आविदन पत आप समझ सकते हैं, उन पचास जार लोगों ने यहां पे क्या किया है उनके फर्म को के एसप्ट किया गया, आप respect किया और आप समझ सकते हैं 55, 469 में कितने लोगों ने प्रिक्षा नहीं दी है, तो आप समझ सकते हैं कम से कम 2-3,000 तो 2-4-56,000 तक होकता यहां बिघता करती हैं बाकी आगे आप अनुमान स्वहम लगाईएगा आपको कोई डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में लिखें कुछ लोग क्रोधित हो जाते हैं हमारी वीडियो से और उन्हें इसमें अगर संतुस्तिकारक जानकारी नहीं मिलती है तो उनसे में चमा चाता हूं सर्वे में आप लोग जरूर भाग दिल लेते रहें और अब्जेक्शन वरने की जो अंतिम्तिती है वो छे तारिक को है चैनल को सब्सक्राइब करें और जल्द ही मिलते एक नई वीडियो के साथ धन्याबाद नमस्कार